चार जून को चुनावी नतीजे आएंगे और नतीजों से पहले न्यूज एटीन मेगा एक्जिट पोल लगातार आपको दिखा रहा है तो अठारवी लोग सबा के लिए चुनाव की प्रक्रिया संपन हो गई देश में साथ रिटर्णों में चुनाव हुए और थोड़ी ही देर में देश में अगली सरकार को लेकर जो अनुमान है वो आपके सामने होगा चार तारीक को नतीजे सामने होगे आज नतीजों से पहले अनुमान सामने होगा तो अनुमान में कौन आगे है बाहर निकल कर वोट देने के बाद किसने क्या कहा वो हम लगातार आपको बता रहें नीज़ेटीन का मेगा एग्जिट पोल थोड़ी देर में एक अनुमान की बात हम शुरू करेंगे तो देखिए 95,000 लोगों से बात की गई और तब जाकर जो डेटा तयार हुआ है वो आपके सामें तोड़ी देर बाद होगा और इसी लिए हम कह रहे हैं कि जो सांपल साइज है वो बड़ा है क्योंकि चुनाव देश का था और ऐसे में बड़े ब्यापक स्तर पर इस एग्जिट पोल के लिए डेटा कंड़क्ट किया गया है और लोगसमाचनाओं के अंतिम चरंड की जो वोटिंग थी वो आप खत्म हो चुकी है आज राच्चों की 57 सीटों पर आज वोट डाले गए हैं कौन कौन सी वीवी आईपी सीट रही वीवी आईपी मत दाता रहे वो सुभा से ही हर तस्पीर आपको न्यूजेटी नेटव पर देखने को बिलिग है और लगातार आपकी स्क्रीन में आप यह जानकारियां देख रहे हैं जो एक्जिट फोल रहेगा वो धीरे धीरे इसी टेली की शकल में आएगा उपर आप देख पा रहे हैं इंडिये को कितना इंडिया को कितना अदर्स के खाते में कितना जाता ह हुआ नजार आ रहा है लोग सभा चुनाओ 2024 ये एक्जिट पोल है चार जुन का इतजार सभी को है लेकिन चुनाओ इस देश के लिए सबसे दिल्चस्प मसला होता है हर कोई जानना चाहता है क्या आप क्या वाट इस नेक्स और यही वज़ा है कि उसका ध्यान रखते हुए स और बड़ी दस्वीर आज आपको देखने को मिली है बड़े मुद्दे जिनके साथ लोग सभाचनाओ की ये प्रक्रिया शुरू हुई थी दोस्तों से ज्यादा रहलियां पधान मंती नरेंद्र मोदी ने की राहुल गार्धी की भारत जोडो नियायात्रा 6600 किलोमेटर का सफर राहुल गागरे सियात्रा के जरिये तै किया गया तै किया इसके अलावा दच्चिन से लेकर उस्तर तक के तमाम मुद्दों पर चर्चा हुई खटाखट 66 सफाचट तो इसमें संपूर सार है खटाखट से लेकर सफाचट तक पुनीत के पास कोई महत्वकून जानकार आप तो बता ही रहे हैं लेकिन बड़े लड़या की बात कर लेते हैं क्योंकि महायग्य जो है उसकी पूर्णा होती थी आज और महायग्य की पूर्णा होती हो गई है अब इसके बाद यग्य देवता क्या फल देते हैं वो तो चार तारीख को पता चलेगा लेकिन जिन्हो के रिशी मुनियों के अपने अनुमान होते हैं तो अनुमान भी पता चलेगा और यज्यदेवता क्या परिणाम दिखाएंगे चार ताृइख के पूरना होती हो और आखरे चरण की बोटिंग जो है वो खत्म हो चुकी है लेकिन अब बात कर लेते हैं बड़े लड़ईया की बड़े बड़े चेहरे बड़े बड़े दिगत जिन्हों ने खुब ताकत लगाई और खुब ताकत लगाने के बाद उनके परिणाम क्या कुछ है ये जनता ने की जनता ने कर दिया है आज ही फैसला हुआ है राहुल गांधी दो-दो सीटों से उन्होंने चुनाव लड़ा है कॉंग्रेस के सबसे अगर स्टार केंपिनर की बात की जाए तो राहुल गांधी जो हैं वही रहे हैं और उन्होंने भी खूब रहलियां की हैं अनुराग आते हैं और बठिंडा की बात करें तो हर सिम्रत को और बादल ये बड़े चेहरें बिग फेस बिग फाइट जो है जहां पर हुई आज वो तस्वीर आप देखिए नितिन गटकरी नाटपूर ये भी बड़ा चेहरा है और नितिन गटकरी केंद्री मंत्री और एक प्रकार सका जाये तो हर कोई इनको जानता है के काम के लिए जानता है किरन रीजी जीजु अरूलाचल परदेश से आते हैं अरूलाचल पस्षीन से हैं किरन रीजी जीजु आप वी केंद्र में है किरन रीजागि जूञ Sometimes क्विए वो बीग खाइट में ये शेरे है अर्जुन राम मेगवाल ये बीका नेर से चुनाव लड़ चुके हैं और अब इनके खिस्मत जो है वो इवीम में कैद हो चुकी है इनके परिणाम चार तारिकों आने वाले हैं अन्नाम अलाई कोयम बटूर से देखि बहुत बड़ी ये बड़ा चेहरा है साउथ की अगर नजर से देखा जाए तो बहुत बड़ा चेहरा है क्या होगा इनके बागे का फैसला नतीज चार तारिकों राहूल गांधी कॉंग्रेस से बड़ा चेहरा सबसे बड़ा चेहरा और ओम बिर्ला कोटा से आप चुनाव लड़े हैं ये बड़े बड़े चेहरे हम आपको एक तो आने वाले दिनों में पता चलेगा चार तारी को पता चलेगा जिस दिन नतीजें सामने आएंगे लेकिन बड़े और मेरट देखिए मेरट जैसी बैत्वफून सीट और राम का किर्दार जो राम को लाएं आपको यात होगा चुनाव में बहुत सारी चीज़े चली लेकिन अरुन को भी मेरट से हैं राजनात सिंग लखनाव से चुनावी मैदान में हैं इनकी सीट के भी का भी फैस जाना माना मुंबाई उत्तर मध्य से इनहें टिकट दिया गया मनौरलाल खटर मुख्य मंत्री से इसके बाद उनको लोग सभय मुतारा गया करनाल से आप चुनाव लड़ रहे हैं मैबुवा मुप्ती अनंत नाक से चुनाव लड़ रहे हैं और इसके अलावा धर्मींद भागे का फैसला किया चार तारी को पता चलेगा लेकिन इस वक्त सीदे चल रहे हैं ललित और अपड़ना की बाद बिलकुल और लगातार आपने देख लिया कि फाइट किन के बीच है कौन वो बड़े चेहरे जिन पर सब की निगाएं टिक हुई है पूरे देश की निगा पूल की तो एकजिट पोल जिसके फेवर में आता है वह तो कहता है वो गदगध होता है लेकिन इसके नहीं आता है वो कहता है कि नतीजों का इंतजार कीजिए 2019 के अगर MP को लेकर exit पोल की बात किया तो 24 सीचे BJP को और 5 सीचे कॉंगर्स से खाते में आई दिखाई गई थी लेकिन नतीज़ा आया था 28 सीचों पर BJP और एक पर कॉंगर्स तो हमारे साथ खास पैमान जुड़े हुए हैं अजे धवले हैं BJP के प्रवक्ता और साती संतोष गौतम हैं कॉंगर्स का पक्ष रखने कले कॉंगर्स प्रवक्ता और आलोक वच्जी आपको नजर आ ही रहे हैं लेकिन संतोषी पहले मैं आपके पास आऊंगी पहले कॉंगर्स का फैसला कि एक दित पोल्क की डिबेट में शामिल होगी अब वापस वैसला बदला गया आप शामिल हुए हैं हमारे साथ क्या लग रहा है देखें निश्चित रूप से कॉंग्रेस पार्टी और इंडिया का डिबंदन ने बहुत कड़ी मैनत के इंचुराओं में और निश्चित रूप से हमको लगता है कि हम अपन तमाम मुद्दे बीच में लाते रहें चाहे वो मंगल सूत्र का मुद्दा हो चाहे वो मुझरात आखरी में ले आए और अब तमाम तरीके की बाते हैं तो मैं समस्ता हूं प्रधाम मंत्री के जो लगा था भाशा का इस्तर गिरता गया उनकी जो बॉपलाश बढ़ती गई वो इसी बात का परिणाम सी कि हम उनके असफलता की कहानी को जन्जनते को पहुचाने में सफल रहें और निशित रूप से जब चाहर तारी को परिणाम आएगा तो इंडिया गडबंदर की सरकार होगी यह 290 से उपर का आंकड़ा यह कॉन्फिडेंस है कोई रिसर्च है या कॉन्फिडेंस की लकीर को कुछ लंगते हुए आप नज़र आ रहे हैं किस हिसाब से यह हुए है संतोज जी भारती जनता पार्टी की तरह 400 की बात नहीं करते हैं क्योंकि इस तरीके की अतिरेक पूर्ण बात करना भारती जनता पार्टी के आदत के शुमार हो गया है पर लेकिन हम यह चाहते हैं कि हम दो आंकड़ा दे जो वास्तों में ऐसा लगए कि हमी भी अंदर से आत्मे विश्वास भारती जनता पार्टी की तरह जुमले फेकने की कॉंग्रेस पादत नहीं है यह बिलकुत सही बात है अपने अच्छी बात है अपने पास जितना उतना ही दावा करना चाहिए आजये धवले भी हमासात लगातार बने हुए धवले साब आपका एक रियक्शन अब धीरे धीरे एक्जिट पोल के जो एक तरह से एक चेहरा है वो क्लियर होना शुरू निवाद देता है कि फिर एक बार मोधी सरकार का जिस दमदारी के साथ में आगाज होने जा रहा है उसकी आपने कल बानगी देख ली थी कि कॉंग्रस ने एक्जिट पोल का वॉक आउट करने की घोशना कर दी लेकिन पूरे देश से जो संटिमेंट निकल के आया कि कहा भा इनकंबंसी का वोट मिनने जा रहा है और हम धमदारी के साथ को बदला आपने नतीजों के साथ बी जेपिन और ये प्रोकमेंसी टर्म लेकर आई वीजे पी ठीक है समझ आता है लेकिन क्या था ये कि हर सीट पर जहां-जहां हम लोग गए ना कवर करने के लिए आपके तीन तीन टाइम के सिटिंग MPB नरेंदर मोधी के नाम पर वोट मांगते नजर आए नॉन परफॉर्मिंग MPs को आपने रिपीट किया सर्फ मोधी माजिक के भरोसे अगर आपको यह पॉलिटिक्स का एरा है जब आपके प्रधान मंत्री जो इस भाती जनता पर्टी का भी चहरा और इस देश का भी चहरा है उन्होंने अपने दसफर्चों के कारेकाल में देश में पर्फॉर्मिंस ऑफ पॉलिटिक्स का एक जो कृतिमान फाफित के हैं उनके नाम पर भाती जनता पर्टी को ओट मांगने में कोई दिक्कत नहीं है हम विपक से आशा करते कि विपक अपने नेताओं के नाम पर वोट मांगी धान मंत्री जी ने इस देश को जिस उचाई पर पहुचा है असे लगता है भाती जनता पर्टी गौरानवित है कि ऐसा एक नेचल तो हमें प्राप्त हुए जे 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 हां मैं सुन रहा था नाना प्रकार की जो उपमाएं हैं वो उनके लिए दी जा रहे हैं खेर आलोग जी भी आवा साथ लगातार बने हुए है आलोग जी अब ये एक और भी दावा आ गया अभी अभी मीटिंग हुई इंडिया हाँ कोई अपनी डिफीट मानने को तयार नहीं होगा को जिसकी जमानत भी जब थो रही हो वह भी कहा कि मैं दो लाग से जीत रहा हूं तो यह हम लोगों ने देखा है चुनाओ दर चुनाओ लेकिन चार तारीक को यह सारे फैसले आ जाएंगे और जो आपने सर्वे किया है जिसका आप मुझे तो लगा कि छे बजे ही बता देंगे लेकिन अब लगरा कि साथ वजे आप उसकी तरीके का हमने आपको डिखा है कि पन्चानवे हजार लोगों पर बिभिन बिभिन जगों से तो काफी मुझे लगता है काफी नजदीक होगा जो एक्शुल फैक्ट जिसका जिक्र भी किया सा मौतर्मा ने कि जो लोग रिपीट हुए तीसरी बार नौन पर्फॉर्मिंग एंपीज उनको जंता ने बहुतों को अपने गले से नीचे उतारना मुनासिब नहीं समझा लेकिन अंत में चुनाओ आते आते मोधी जी को चुकी देखना चाहते थे प साम पर भोड़ कर दिया लेकिन कुछ ऐसी जगह हैं खासकर बिहार में और यूपी के प्रवांचल वाले बेल्ट में जहां लोगों ने उसको सबक सिखाने का अने वारे थी कि बिहार में जानते हुए आपका पर्सनल फेवरेट विशे है नहीं है आप बिहार से यह जाने ह मेरे बिहार को लेकर आपसे यह था कि जो आखरी के दिनों पर यह सुबुगाहट हुई कि चाचा का मूट बदल सकता है लेकिन दर्माजे इस बार बंद है उसको लेकर से आपका छोटा सा रियाक्शन उसके दो कारण है एक यह जो परसेप्शन है कि 400 पार तो लोगों ने कहा कि आलोग मज जी को सबक सिखाना है इनको रहने तो इस बार परलेमेंट मज जाने तो 400 तो आही रहा है तो यह साइनिंग इंडिया फैक्टर भी थोड़ा सा डैमेजिंग वाला फैक्टर हो गया बहुत जगों पे कि लोगों ने समझा कि 400 तो आही रहा है एक आलोग जी नह पी हों आराजीव चक्रवरती साहब हम ऐसा जुड़ें है आफका और छीव चख्रवरती अभी सफी तरह ने लगे हैं कहां किस स सीट पर उन्हें किस तरह से जवाब देने हैं तो राजीव है टीव हम लोग एक है क्षारी का आंतजार सभी को करना होगा एक मैं科 डि reaction हो जाए फिर सवाल रहेगा देखिए सबसे पहले तो आपके लोगपरी चैनल के माद्धियम से जो पूरे चुनाओं में जो लोग आपके मीडिया करमी सैनी करमी तमाम लोगों को मैं शुब कामना देता हूं उनको धन्यवाद देता हूं और हमारे राजनितिक बंधों को भ साना कुछ और होता है तो हकीकत तो यह है कि इंडी गर्द बंधन तो अपने आपको समेटने में बहुत समय लगा दी ममत्याब एनर्जी नाराज कभी कोई नाराज कभी डियेम के नाराज बानुमती का कुनबा विखरा विखरा सरहा और भारती जंता पार्टी के आश्मब के गोड़े में था राजीव जी इस सच में लगोड़े में थी आहूतिया कुनबा आप लोग का भी कोई कम छोटा नहीं है यह और बात है कि आपकी बाते निकल कर सामने नहीं आपाती आएंगे आएंगे आपके पास संजीव जी बहुत देर से लगा था रोगा तार हो वा 131 सीटों को लेकर क्या कहता है यह एक्जिट पोल हम आपके सामने रखेंगे तो थोड़ी देर में देक्शन भारत का एक्जिट पोल आपके सामने होगा सबसे ज़्यादा इसी पर फोकस है इसी को आपको समझना है महमान लगातार हमां साथ बने हुए उनसे हम चर्चा भी कर रहे हैं और थोड़ी देर में देक्शन भारत का एक्जिट पोल तक्रीब देश का चुनाव था लेकिन जनता के बीच जो लोकल मुद्दे थे उनको लेकर लगाता जनता मुखर हो रही थी देखिए इस पूरे के पूरे चुनाव में अगर आप देखेंगे तो भारतिय जनता पार्टी जो है वो परधान मंतरी नरेंदर मोदी जी के नाम पर वोट मांगती रही अगर आप देखेंगे इससे पहले जब चुनाव हुए थे जब विधान सभा के चुनाव थे तो उस स कहते थे कि हमने राम अंदिर बनवाया हमने ये करवाया हमने वो करवाया जब देश के जनता देश का युवा देश के किसान देश की महिला क्यों देखेंगे जिस समय था वो उनकी उपर दुगना जरूर हो गया और 2014 से लेकर के 2023 के बीच में तक्रीबन तक्रीबन 10,000 से ज़ादा किसानों ने आत्मत्या करी इस डाटा के बारे में भारती जंता-पाटी ने ना कभी बात करी और ना किसानोंसे कभी इस बारे में बात करने की वो चर्चा करने का कुछ काम करते हैं तो नरेंदर मोधी जी जो सरकार है उन्होंने पिछले 10 साल के अंदर देश को ब्रहमित करने के लावा और कोई काम दूसरा किया ही नहीं अगर आप देखेंगे पूरे के पूरे इलेक्शन के अंदर सिरफ और सिरफ भारती जनता पार्टी के प्रवक्ताओं ने क्या किया नरेंदर मोधी जी को भगवान के साथ कंपेर करने का और नरेंदर मोधी जी को भगवान से उपर दिखाने का काम किया अगर आप थोड़े समय पहले देखे जो पुरी से लोकसभा संधीब पात्रा जी ने जिस तरीके से ब्यान दिया अगर आप देखे तो इनका मांसिक सर किस तरीके से गिर चुपा परना जी एक दिन बाद माफी मांगी गई और उन्हां ने ये और कहा एए अनाई से कि कि अगर कोई भी सहेज इंसान इस तरीके की बात ही नहीं कर सकता मतलब होगा यह बात खुद मान चुके हैं कि मैं सहेज हुई नहीं तेरी मांसिक अन्हीं पूरा सुना इसका दूसरा पहलू भी उससे जुड़ा एक सवाल मेरा रहेगा लेकिन इस वक्त हम आप सभी को रोक रहे हैं यह चोड़ा से ब्रेक के लिए रुकेंगे और यह चर्चा और मेगा एक्जिट पोल लगातार जारी रहेगा चोड़ा से ब्रेक